नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार में Rajya Sabha की छह सीटों के लिए चुनाव होने हैं और इसके लिए तमाम राजनीतिक दलों ने अपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। कहा जा रहा है कि महागठबंधन की ओर से भाकपा माले rjd से एक सीट की गुहार लगा रहा था, लेकिन बात दोनों के बीच नहीं बनी। ये भी दावे किए जा रहा है कि बात इस कदर बिगड़ी है कि जो लेफ्ट पार्टियां हैं वो आज बैठक इस मसले पर की की है और क्या कुछ निकल कर आया है ये अभी सामने नहीं आया है, लेकिन कहीं ना कहीं दरारें जो है वो पड़ गई है। इसी मसले पर हम बात करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी से। सर, जिस तरह से पहले बीजेपी ने, उसके बाद जेडीयू ने और अब rjd ने अपने उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी है, तो आप कैसे देखते हैं? पहले तो आपकी फर्स्ट प्रतिक्रिया क्या है?
नहीं, छः सीट के लिए, Rajya Sabha की छः सीट के लिए सत्ताईस फरवरी को मतदान का डेट है और कल पंद्रह फरवरी को लास्ट डेट है। आज बीजेपी के दो प्रत्याशी धर्मशिला गुप्ता और डॉक्टर भीम सिंह ने नामांकन किया, जदयू के sanjay jha ने किया और कांग्रेस के अखिलेश प्रसाद सिंह ने किया। अभी नामांकन के समय तक, आज अंतिम कल है तो आज के दिन तक Rajya Sabha का कैंडिडेट कौन होगा राजद का, ये तस्वीर सामने ना आ रही। कई नामों की चर्चा हो रही थी, लेकिन अब स्पष्ट हो गया है कि राजद से अभी जो सीटिंग एमपी हैं मनोज झा वो जाएंगे और एक Sanjay Yadav जाएंगे, जिनके बारे में पहचान है अभी। जब से तेजस्वी का यहाँ सत्ता में सहभागिता हुई तो Sanjay Yadav उनके बड़ी करीब, बड़े करीब दिखते थे, उनके सलाहकार माने जाते हैं, हरियाणा के रहने वाले हैं। अब Rajya Sabha ने Sanjay Yadav को Rajya Sabha के लिए राजद ने उनको चयन किया है, कल उनका नामांकन होगा। कि बिहार के खासकर राजद के कार्यकर्ताओं के लिए भी और बिहार के लोगों के लिए भी। तो Sanjay Yadav की भूमिका अभी तो पर्दा के पीछे से थी, लेकिन अब पब्लिक लाइफ में आएंगे। जब Rajya Sabha में वो जा रहे हैं तो पब्लिक लाइफ में अब छः सीट के लिए चुनाव हो रहे हैं, छः कैंडिडेट होंगे, तो ये कोई निर्विरोधी चुनाव होगा। मुझे लगता है कि फिर मतदान की नौबत आएगी नहीं। अपनी भूमिका में एक बात आपने कही कि महागठबंधन से माले की चाहत थी, माले के जो महासचिव हैं, राष्ट्रीय महासचिव दीपंकर भट्टाचार्य के नाम की चर्चा थी कि माले भी चाहता है। अभी माले के और सीपीएम सीपीआई मिलाकर जो वाम दल के सदस्य हैं, तो हालांकि उनको भी उतने मेंबर से काम नहीं चलता, पैंतीस वोट चाहिए थे।
तो माले चाहता था कि राज्यसभा में दीपांकर जाएं, यदि ये मेरी बात नहीं लेकिन राजनीतिक गलियारे में चर्चा थी। लेकिन अब ये सोचना होगा, देखिए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं अखिलेश प्रसाद सिंह और वो राज्यसभा के सिटिंग मेंबर हैं। राजद के राजद भरोसे मंद मित्र है, सहयोगी दल है। अभी आपको यह भी याद होगा कि पिछले दिन लालू प्रसाद सदाकत आश्रम गए थे, अखिलेश यादव ने उनका सम्मान किया, उन्हें सोने का मुकुट पहनाया था और उस सभा में लालू प्रसाद ने बड़ी बड़ा बयान दिया था, कहा था कि अखिलेश को तो हमने ही राज्यसभा का मेंबर बनाया और उसमें अपनी चर्चा कहते यहाँ तक कह दिए थे कि वो रांची जेल में थे तो वहाँ से उन्हें सोनिया गांधी को फ़ोन किया था और वहाँ जब ये गए थे मिलने के लिए अखिलेश थे तो किसी और के लिए गए थे, लेकिन हमने ही कहा कि नहीं तुम ही जाओ राज्यसभा में। और फिर जैसा लालू प्रसाद ने कहा कि सोनिया गांधी से और कांग्रेस के दूसरे नेताओं से बातचीत की और अखिलेश का नाम तय कराया, अखिलेश मेंबर गए। तब तो अब लाजमी है कि अभी लालू प्रसाद का फिजिकल प्रेजेंस है पॉलिटिक्स में उपलब्ध है यहाँ, तो ये उन्हीं का आशीर्वाद माना जाएगा। ये तो खुद ही अखिलेश ने कहा था भी, इसलिए अब लालू का आशीर्वाद जब अखिलेश को प्राप्त था, पहले से भी उनके विश्वस्त सहयोगी हैं, तो बात बन गई।
जी जी।
कांग्रेस के ही अखिलेश यादव गए, अखिलेश प्रसाद सिंह गए हैं, तो दीपांकर की बात नहीं हुई। अब जहाँ तक नाराज़गी की बात है, कोई बैठक की बात है, ये आप कह सकते हैं कि वाम दल की चाहत पूरी नहीं हुई।
हम्म, हम्म।
लेकिन वाम दल अब नाराज़ होकर ही क्या करेगा। अब देखिए एक बड़ा ज्वलंत इशू बिहार में भी चल रहा है नियोजित शिक्षकों का। ये पूरी ये लड़ाई जो बिहार में अभी नियोजित शिक्षक जो लगभग चार लाख हैं, उनको लेकर वाम दल आवाज़ बुलंद करता रहा। वाम दल जो है अभी इस जब यहाँ महागठबंधन की सरकार थी तो उसमें एक सहयोगी दल था, भले ही वाम दल के प्रतिनिधि सरकार में नहीं थे, बाहर से सपोर्ट था, कुछ नहीं वाम दल कर पाया और बिगाड़ पाया, सिर्फ बातें होती रही, बयानबाजी होती रही। और अंतः नियोजित शिक्षक जो कल भी आपने देखा कि राज्य स्तरीय यहाँ प्रदर्शन हुआ था और वो बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा देने की मांग कर रहे हैं, सरकार कहाँ मानी। हुआ कि उन्हें परीक्षा देनी होगी। अब तीन बार अवसर नहीं, पांच बार अवसर मिलेंगे, लेकिन कल ही शिक्षा मंत्री ने कहा कि बिना शर्त, बिना कोई परीक्षा दिए सरकारी कर्मी का दर्जा देने की तो न कभी बात हुई थी, न करने की बात है। कुल मिलाकर के वाम दल की स्थिति है कि उनको भी इस महागठबंधन में साथ रहना उनकी भी मजबूरी है और ज़रूरी भी है।
जी जी।
आज ये राजद और वाम दल का गठबंधन नहीं हुआ रहता महागठबंधन का, तो विधानसभा में जो सीटें आई हैं जितनी, वो सीटें नहीं आती है, इसको तो सीधे समझा जा सकता है। अब लोकसभा के चुनाव हैं, उसमें भी साथ लड़ेंगे ये लोग। माले के उस समय तक तो चर्चा थी कि दो सीट मिलने की बात है, सिवान और
हम्म, हम्म।
आला। अब अब जब जदयू इधर हो गया है तो फिर सीट का क्या होता है बंटवारा, अब देखिए उसमें तो। लेकिन अब वामदल में जो कोई असंतोष, अक्षोभ हो, नाराज़गी हो, ऐसी बात मुझे नहीं दिखती है। एक लार्जर इंटरेस्ट में बीजेपी के खिलाफ वामदल भी इस महागठबंधन में साथ रहेंगे। अब रही बात जो आप छः कैंडिडेट बने हैं, उसमें छः सीट में तो तीन अगड़ी जाति के हैं और तीन पिछड़ी जाति में हैं। उसमें एक अति पिछड़ी जाति के हैं जो बीजेपी के कैंडिडेट हैं, वो अति पिछड़ी जाति के हैं भीम सिंह। धर्मशिला हैं, वो महिला भी हैं और ओबीसी की हैं। और फिर इधर Sanjay Yadav हो गए। अब साढ़े चौदह परसेंट बिहार की आबादी है, यादवों की सर्वाधिक आबादी है। और कहते हैं कि राजद में तो वही राजद जात के हिसाब से कहिए तो यादवों पर तो राजद का ही प्रभुत्व प्रभाव सबसे ज़्यादा माना जाता है। यही तो उसका एम बाई जो सामाजिक समीकरण कहते हैं उसकी बड़ी पूंजी है।
लेकिन अब तो A to Z Tejashwi Yadav A to Z की पार्टी कहते हैं।
नहीं, ए टू जेड कह रहे हैं तो एक अगड़ी जाति को दिया है मनोज झा को, तो दो सीटें बांटनी थी तो एक अगड़ी जाति को दिया, एक पिछड़ी जाति को दिया, तो तो बैलेंस ही कहेंगे।
जी जी। हम्म,
कोई अधिक सीटें हो तो ना ए टू जेड में विभिन्न जातियाँ होंगी, लेकिन दो सीट हैं तो दो में एक अगड़ी जाति को एक पिछड़ी जाति को दिया है, तो इस पर तो कुछ बहुत नहीं कह सकते हैं। वो कैंडिडेट को लेकर कोई बातें उठाई जा सकती है कि बहुत सारे लोग लाइन में थे, बहुत लोग चाहते थे राज्यसभा जाना, अब वो बाजी मार ली Sanjay Yadav ने। अभी तेजस्वी का फैसला है, इसमें पार्टी में किसी के नाकुर नुकुर न चाहते हुए क्या होता है, पार्टी है लालू जी की, पार्टी है तेजस्वी का, जो फैसला होगा उन्हें मानना उनके लिए बाध्य हैं, उनके बाध्यकारी है, तो इसलिए इसमें कुछ इफर्ट तो मुझे नहीं लगाया जा सकता है।
जिस तरह से सर जेडीयू और rjd ने मिल करके दोनों में होड़ लगी हुई है, जातीय सर्वे का कि हमने करवाया, इसकी होड़ लगी हुई है, दोनों क्रेडिट लेने की होड़ लगी हुई है, लेकिन जिस तरह से दोनों पार्टियों ने टिकट बांटा, उससे ये लगता है कि ये लोग कहने की बात है कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी, क्योंकि भागीदारी के हिसाब से अति पिछड़ा समाज के लोगों को मिलना चाहिए था कम से कम एक।
देखिए, विभिन्न दलों में देखिए, बिहार में जातीय सर्वे हुआ, किसी दल ने विरोध नहीं किया। भाजपा इसमें द्वंद्व में जरूर थी, लेकिन भाजपा ने भी विरोध नहीं किया था। प्राइम मिनिस्टर से जब यहाँ जातीय सर्वे कराने की मांग को लेकर भाजपा शिष्टमंडल में भाजपा भी साथ में थी, भाजपा का भी प्रतिनिधि गया था। लेकिन ये बात तय है कि जिस ढंग से बढ़ चढ़ के nitish kumar ने या तेजस्वी ने या उसके पहले लालू प्रसाद ने, nitish kumar भी प्रारंभ से कहते रहे हैं कि जातीय सर्वेक्षण कराना चाहिए। जातीय बिहार ने इसकी अगुवाई की, पहल की, बिहार में जातीय सर्वे हुआ और बिहार में अभी सर्वाधिक, देश भर में सर्वाधिक 75% सरकारी नौकरी में आरक्षण लागू हो गया, जिसमें 65% पिछड़े अति पिछड़ी जाति और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए है।
जी जी। जी जी।
और वो जो बात कहते हैं कि जिसकी जितनी आबादी उतनी हिस्सेदारी, तभी तो छः सीट ही बांटनी थी। मैं ये मानता हूँ कि एनडीए में खासकर बीजेपी ने जो टिकट का बंटवारा किया है, उसमें सोशल इंजीनियरिंग और कल की राजनीति साफ दिखती है। अब वो इसी सोशल इंजीनियरिंग में बीजेपी ने अब यहाँ सुशील मोदी एक बड़ा स्थापित नाम है बिहार भाजपा के, डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे हैं पिछले दो दशक से, अब उनको इस बार टिकट नहीं मिला। उनकी जगह धर्मशीला गुप्ता महिला हैं, आधी आबादी जिसको आप कहेंगे, उनका नाम सामने आ गया। और भीम सिंह जो अति पिछड़ी जाति के हैं, मंत्री रहे हैं, उनका नाम आया है। तो बीजेपी तो सोशल इंजीनियरिंग की है, इसमें कोई जो सामने है आप देख सकते हैं इसको इस रूप में मैं देखता हूँ। इसलिए आधी आबादी कहना तो बहुत सरल है जुगेश जी कि आधी जितनी जिसकी आबादी उतना हिस्सेदारी, लेकिन अभी तो देखना होगा अभी कि विधान परिषद के अब चुनाव होना है निकट भविष्य में, उसके बाद लोकसभा का चुनाव होगा, फिर विधानसभा के चुनाव होंगे।
बिल्कुल।
अब जो पार्टियां खास करके जितना जिसकी आबादी उतनी हिस्सेदारी की बात तो करती हैं, अब आचरण में भी दिखाना होगा। अभी तो देखिए ना, पिछले तीन दशक से बिहार में लालू जी और नीतीश जी का ही ना राजनीतिक प्रभुत्व है। एक परिवार लालू जी या राबड़ी जी रही और फिर nitish kumar हैं सत्रह अठारह साल से।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो क्या ये सवाल उठता है कि क्या 2025 के चुनाव में तो किसी अति पिछड़ा को या किसी अन्य को चेहरा बनाएंगे?
हम्म हम्म।
तो पिछली बार भी तो जब nitish kumar साथ थे तो उन्होंने तेजस्वी के नेतृत्व में चुनाव लड़ने की बात की। तो जातीय सर्वेक्षण के बाद अब उनके लिए भी गले की फांस बनने वाला है कि आप जो 36% अति पिछड़ों की आबादी 112 जातियां हैं, तो, तो इसका हिसाब से उनका तो हिस्सेदारी की बात तो जायज़ भी है और मांग भी उठेगी और इसकी पूर्ति करनी होगी। नहीं तो इस एक बड़ी बड़ी जाति समूह का जो छत्तीस परसेंट है।
जी जी जी। आ, आ, आपने कहा सर कि बीजेपी ने सोशल इंजीनियरिंग करके जो है राज्यसभा में टिकट दिया है और ट्रांसपेरेंसी उसमें ज़्यादा है, तो हमारा सवाल आपसे ये है सर कि अगर बीजेपी ने सोशल इंजीनियरिंग करके टिकट दिया है तो क्या बाकी जो पार्टियां हैं जैसे जेडीयू, कांग्रेस और rjd, ये इन इन लोगों को भी आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव के लिए जाना है, तो क्या इन इनके जो उम्मीदवार हैं वो लोकसभा चुनाव को प्रभावित करने का दम रखते हैं?
देखिए, अभी सोशल इंजीनियरिंग तो अब सबको इस समय की मांग हो गई है। मैं तो आपसे प्रारंभ में जैसा कहा कि छप्पन राज्यसभा की छप्पन सीटों के लिए चुनाव हो रहे हैं, तो उसमें बीजेपी की जो समग्रता में मैंने सूची देखी उसमें ये दिखता है। अब वो आप देखिए ना, अब सोशल इंजीनियरिंग के साथ भी देखिए ज़रा, सोनिया गांधी तो लड़ रही हैं अभी राजस्थान से, आज नॉमिनेशन उन्होंने किया। आरपीएन सिंह जो कांग्रेस से गए थे, आपको याद होगा झारखंड के प्रभारी थे, केंद्रीय मंत्री रहे, उनको टिकट दिया है राज्यसभा यूपी से वो जा रहे हैं।
जेपी नड्डा तो खैर प्रदेश पार्टी के अध्यक्ष हैं, वो गुजरात से जाएंगे। और इस तरह से अभी अशोक चौहान जो कल ही महाराष्ट्र में उन्होंने कांग्रेस छोड़ी, आज वो राज्यसभा के उम्मीदवार हो गए, भाजपा के बना दिए गए उनको। तो सोशल इंजीनियरिंग और फिर जो समय की मांग है, यदि आज बीजेपी के लड़ रही है कांग्रेस के खिलाफ, तो इस हिसाब की स्ट्रेटजी से चल रही है। और जहाँ तक जदयू और राजद का सवाल है तो, तो उसकी सीमा बिहार में ही है, क्षेत्रीय दल है। तो बिहार के सीमा में अब आने वाले दिन में जो चुनाव होंगे वो किस हद तक सोशल इंजीनियरिंग करती है, थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा।
जी जी जी। जिस तरह से टिकट बांटे गए हैं, क्या आपको लगता है कि पार्टी के अंदर भी मतलब जो है एक तरह से कहीं ना कहीं नाराज़गी और बगावत की बू आएगी?
नहीं, देखिए, नाराज़गी तो अब कोई दबी नाराज़गी हो, दबे स्वर में कुछ जो लोग बोलते हैं, कोई खुलकर इसको लेकर हम नहीं समझते। अब कहाँ कहीं जो विधायकों से जीत जीत कर जाना है, विधायक को तो मतदान करने का अवसर ही नहीं मिलेगा। छः सीटें हैं और छः कैंडिडेट हो गए, तो मतदान होगा ही नहीं, तो नाराज़गी कहाँ दिखेगी, झलकेगी।
जी जी।
अब कोई यदि कुछ आपसे हमसे बातचीत में कोई अपनी बात कहे तो उसका तो कोई मोल है नहीं। जब उनको वोट देने का अवसर आएगा, जैसे आपने देखा अभी विधानसभा में अभी यहाँ फ्लोर टेस्ट था, तो राजद के तीन विधायक ने फ्लोर ही पाला बदल लिया, चले गए उस पार।
हम्म हम्म।
और राजद के भी, एनडीए के भी छः विधायक स्पीकर का जो नो कॉन्फिडेंस था उसमें एबसेंट होकर के भी अपनी नाराज़गी दिखाई।
हम्म
लेकिन ये राज्यसभा के चुनाव में तो वोट होगा ही नहीं, तो विधायक को कहाँ कहाँ अवसर मिलेगा अपनी नाराज़गी और इच्छा जाहिर करने की।
हम्म हम्म
उनके वोट की गिनती बिना कुछ हुए हो गई और छः कैंडिडेट सभी निर्विरोध चुन लिए जाएंगे। वो अवसर अब इंतज़ार कीजिए, जब लोकसभा का डेट अनाउंस हो जाएगा, कैंडिडेट की जब घोषणा होगी, तो स्वाभाविक रूप से उसमें सभी दलों में मैं समझता हूँ इससे कोई दल अछूता नहीं रहेगा। तो वो क्या कांग्रेस, क्या बीजेपी, क्या राजद, उसमें तो जो लोग टिकटार्थी हैं और जो सीटिंग है, अब देखिए सोलह सीटें हैं अभी जदयू की, तो उसमें सभी सोलह को मिलने से रहा, सीटिंग गेटिंग होगा ही नहीं।
हम्म। जी जी।
और बीजेपी में भी जो सत्रह सीटिंग एमपी हैं उसमें सीटिंग गेटिंग नहीं होने जा रहा है। उसमें भी कोई कौन जिताऊ हैं, कौन, सबका एक परफॉर्मेंस पार्टी ने सर्वे कराया है, तो तो मुझे लगता है कि फिफ्टी परसेंट से अधिक चेहरा नया हो सकता है, ये अभी यही आसार दिख रहा है। तो उस समय जो विभिन्न दलों में नाराज़गी, विद्रोह और कौन ये करता है, इसका स्वर दिखेगा, एक्शंस दिखेगा।
जी जी जी। तो भले ही जेडीयू और rjd जिसकी जितनी आबादी उसकी उतनी हिस्सेदारी की बात करती हो, उसे इम्प्लीमेंट करने का दावा करती हो, लेकिन हकीकत में उस फार्मूले पर बीजेपी चल रही है और राज्यसभा की छह सीटों के लिए जो टिकट के बंटवारे किए गए हैं उसमें उसकी ये सोशल इंजीनियरिंग दिखती है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना बहुमूल्य विचार और सुझाव देना बिल्कुल नहीं भूलें। धन्यवाद।